नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे इस M S garden YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक और ऐसी वीडियो लेके आया हूँ जिसमें हम आपको बताएँगे अनार के पौधे की केयर टिप्स के बारे में और उसमें फर्टिलाइज़र किस तरीके से हमको यूज़ करना है, वो आज हम इस वीडियो में आपको बताएँगे। पूरी जानकारी लेने के लिए हमारी वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप जो ये सामने देख रहे हैं इस अनार के पौधे को, इस पर बहुत ही ज़्यादा फल लगे हुए हैं। इस पर फल और फूल पत्तियाँ बहुत ही लगी हुई हैं। हमारे इस पौधे की पत्तियाँ भी हरी भरी और घनी हो गई हैं। हमारा ये अनार का पौधा बहुत बड़ा हो चुका है। कि हमने इसमें जो फर्टिलाइज़र यूज किया है, उस फर्टिलाइज़र से आपका भी अनार का पौधा बहुत ही जल्दी से ग्रोथ करने लगेगा। यदि आप हमारे इस फर्टिलाइज़र को अपनाओगे तो आपका भी अनार का पौधा फूलों और पत्तियों और फलों से भर जाएगा। दोस्तों, हर कोई चाहता है कि हमारे घर पर लगे हुए पौधों पर ज़्यादा से ज़्यादा फल और फूल और पत्तियाँ आएँ। हर कोई कुछ ना कुछ उपाय करता है। तो सबसे बेस्ट उपाय मेरे पास है जो मैंने इस पौधे में यूज किया है, वो हम आपको आगे बताएँगे ताकि आपके घर पर लगा हुआ पौधा भी बहुत जल्द से ग्रोथ कर सके और आप भी अपने पौधे पर ज़्यादा से ज़्यादा फल और फूल पा सकें। देखिए दोस्तों, किस तरीके से मेरे पौधे पर अनार की कलियाँ निकल रही हैं और किस तरीके से छोटी-छोटी कलियाँ अच्छी लग रही हैं। ये बहुत ही जल्दी बड़ी हो जाएँगी और इस पर बहुत ही बड़े-बड़े अनार आने लगेंगे। देखिए दोस्तों, फूल भी खिल रहे हैं और हरा भरा भी बहुत हो रहा है और मेरा ये अनार का पौधा बहुत ही लंबा चौड़ा और बड़ा घना हो चुका है। इस पौधे पे ज़्यादा से ज़्यादा फल फूल पत्तियाँ आने का टॉप सीक्रेट उपाय मैंने इसमें बताया है आपको, जो आप वीडियो को देखने के बाद समझ जाओगे। एक बात और दोस्तों, आप सभी ये सोचते होंगे कि अनार का पौधा ज़्यादा से ज़्यादा फल गर्मियों के टाइम पर ही क्यों देता है, सर्दियों में क्यों नहीं फल लगते इस पर। जान लो दोस्तों, इसका भी एक अलग अपना चक्रव्यूह होता है। हर पौधे का अपना एक सीजन होता है, सीजन टू सीजन उस पर फल और फूल पत्तियां आते हैं। तो दोस्तों, अब हम इसकी केयर टिप्स के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। दोस्तों, इसकी केयर ये है कि इसमें हमें टाइम से पानी देना चाहिए ताकि इसका भोजन बन सके और इस पर पत्तियां हरी भरी रहें। और दोस्तों, हमें इस पौधे को ज़्यादा से ज़्यादा धूप देनी है ताकि इस पौधे की ग्रोथ अच्छे से हो सके। तो बहुत से केस सुने होंगे आपने, बहुत सी अनार के पौधों पर कीड़े लग जाते हैं। दोस्तों, इन कीड़ों को हटाने का भी मेरे पास एक उपाय है। तो इन कीड़ों को हटाने का टॉप सीक्रेट उपाय मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, ये डाबर हनी सेंत लिया हुआ है। इस डाबर हनी सेंत में से हम एक चम्मच निकाल लेंगे, फिर एक चम्मच को हम स्प्रे के डिब्बे में डाल देंगे। ये अच्छे से इसमें डालने के बाद मिल जाएगा। फिर हम इसमें एक और चीज़ डालेंगे जो कि आप देखोगे अभी सामने। तो दोस्तों चलिए, हमने ये एप्सम सोल्ट भी लिया हुआ है।
इसको भी हम इस बॉक्स में डाल देंगे। अच्छे तरीके से ये हमारे दोनों मिल जाएंगे। हमने हनी और एप्सम सोल्ट इसमें डाल दिया है, तो हमारा ये दोनों मिलकर तैयार हो जाएगा अभी। तो दोस्तों हमारा ये मिलकर तैयार हो चुका है। अब हम इसको थोड़ा सा शेक कर लेंगे ताकि ये अच्छे से मिल जाए और बहुत ही जल्दी से पौधे पर अच्छे से फ़ायदा कर सके। तो दोस्तों देखिए हमारे ये मिलकर तैयार हो चुका है। हमने इस अनार के पौधे पर स्प्रे करना स्टार्ट कर दिया है। हम अब हमारे इस अनार के पौधे पर ना ही तो फंजाई कीड़े लगेंगे, ना ही ये ये सूखेगा और ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ ही करेगा। अगर दोस्तों आपके भी घर पर अनार का पौधा लगा हुआ है तो हमारे इस स्प्रे को ज़रूर एक बार ट्राई ज़रूर करें। ये दोस्तों अब हम इसमें फर्टिलाइज़र की भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं ताकि हमारा पौधा ज़्यादा से ज़्यादा फल दे सके और ग्रोथ कर सके। तो दोस्तों हमने एक बाल्टी में ज़्यादा से ज़्यादा दो लीटर पानी लिया हुआ है। फिर उस पानी में ये कंडे के टूक डाल देंगे। डालने के बाद हम इस पानी को 10 से 12 घंटे के लिए रख देंगे। तो दोस्तों 10 से 12 घंटे हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। हमारा ये फर्टिलाइज़र बनकर एकदम से तैयार हो चुका है। हमारा ये फर्टिलाइज़र इस अनार के पौधे में बहुत ही ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ करेगा। तो चलिए दोस्तों हम इस पौधे की पहले से थोड़ी सी गुड़ाई करेंगे। हम इसकी अच्छे से गुड़ाई करने के बाद हम इस फर्टिलाइज़र को इसमें यूज करेंगे। इसकी गुड़ाई करना इसलिए ज़रूरी है ताकि जो हम इसमें फर्टिलाइज़र डालेंगे वो जल्दी से ज़्यादा ग्रोथ करेगा इसमें, ताकि ये हमारा पौधा ज़्यादा से ज़्यादा फल दे सके। तो चलिए दोस्तों अब हम इस फर्टिलाइज़र को इसमें डालने जा रहे हैं। तो दोस्तों देखिए हमारा ये फर्टिलाइज़र एकदम से बनके तैयार हो चुका है। अब हम इस फर्टिलाइज़र को इसमें डालेंगे। तो देखिए दोस्तों अब हम इसको इसमें डाल देंगे। हमने ये अपना फर्टिलाइज़र इसमें डाल दिया है। हमारा अब ये पौधा बहुत ही जल्दी से ग्रोथ करेगा। चलिए दोस्तों हमारा ये फर्टिलाइज़र बनके तैयार हो चुका है। हमारी ये वीडियो आपको अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें और शेयर करें। अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे किसी एक नए टॉपिक के साथ। आपका दोस्त मनवीर सिंह। धन्यवाद।